हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो आपके पेपर में हूबहू यही प्रश्न छप छपेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप आज इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपको जितने प्रश्न बता रहे हैं, आप यदि इतना प्रश्न आप हल करके बोर्ड के एग्ज़ाम में चले जाते हैं तो आप 95 से 97 परसेंटेज तक आप सभी का पक्का होगा। और फ्रेंड्स, जितने प्रश्न आज आपको बताने वाले हैं वही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हूबहू आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे महत्वपूर्ण प्रश्न को दिखाएंगे कि कौन-कौन सा प्रश्न आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में पढ़ के जाना है। फ्रेंड्स, यदि आप इतना प्रश्न पढ़ के बोर्ड के एग्ज़ाम में चले जाते हैं तो आप ज़रूर 95 से 97 परसेंटेज तक प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है कि यूक्लिड एल्गोरिथम के प्रयोग से 972 तथा 1032 का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, ये आपके एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है। ठीक है, तो इसको आप हल कर लीजिएगा। दूसरा प्रश्न आपका रहेगा कि सिद्ध कीजिए कि पाँच करड़ी में दो एक अपरिमेय संख्या है। फ्रेंड्स, आपको पाँच करड़ी में दो हुआ, करड़ी में आप यहाँ पे तीन भी लिख सकते हैं और करड़ी में पाँच। इन सभी प्रश्नों को आप हल करके चले जाइए, ये भी आपके एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है। ठीक है, हर साल एग्जाम में छपता है। ठीक है, तो ये सब, ये इस प्रश्न को आप हल कर लीजिएगा। आपका अगला नंबर का प्रश्न रहेगा कि दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, संख्या ज्ञात कीजिए। वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स आपके एग्जाम के लिए, इसको भी पढ़ लीजिएगा। फ्रेंड्स, आज आप सभी को इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को बता रहे हैं, आप यदि इतना प्रश्न पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में चले जाते हैं तो आप ज़रूर टॉप कर जाएंगे। ठीक है, आपका चौथा नंबर का सवाल है कि इसको भी पढ़ना है। क्या है सवाल कि यदि द्विघात समीकरण पी एक्स स्क्वायर माइनस दो कड़ी में पाँच एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो के दो मूल समान है तो पी का मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स, मूल, मूल का जो सवाल देता है, मूल के लक्षण जो है, इसके बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा और इस सवाल को आप हल कर लीजिएगा। ठीक है, ये प्रश्न हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर आता है। ठीक है, तो इसको भी पढ़ लीजिएगा। पांचवा नंबर का आप सवाल रहेगा कि चित्र में डी ई समांतर बी सी, यदि ए डी बराबर यक्स दिया हो, डी बी बराबर यक्स माइनस दो है, ए ई बराबर यक्स प्लस दो और ई सी बराबर यक्स माइनस एक, तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स, इस तरह आपको चित्र दे के आपको ऐसा सवाल पूछता रहता है, हर साल बोर्ड के एग्जाम में आता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो जितने प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स, बस इतना करके आप बोर्ड के एग्जाम में चले जाइए, आप हंड्रेड परसेंटेज टॉप करेंगे। ठीक है, आपका अगला नंबर का रहेगा कि के के किस मान के लिए बिंदु के कामा माइनस वन, दो कामा एक और चार कामा पाँच एक रेखा में होंगे। फ्रेंड्स, ये संरेख से संबंधित, संरेख का जो संरेख से प्रश्न बनते हैं वो हर साल बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, तो इस सवाल को आप हल कर लीजिएगा।
अगला नंबर का सवाल रहेगा आपका कि यदि साइन तीन ए बराबर कास ए माइनस छब्बीस अंश तो ए का मान ज्ञात कीजिए। त्रिकोणमिति से वीवीआई प्रश्न है, ठीक है, त्रिकोणमिति से सवाल हल कर लीजिएगा। चलिए और अगले सवाल को देखते हैं। इस प्रश्न को भी पढ़ लीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए क्या है कि 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा यदि त्रिज्यखंड का कोण 60 अंश हो, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न को भी पढ़ लीजिएगा। यह क्षेत्रफल, वृत्तीय क्षेत्रफल जो होता है त्रिज्यखंड वाला, ठीक है, वृत्तखंड त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल वाला होता है सवाल, इसको पढ़ लीजिएगा, ये भी आपके एग्जाम में हमेशा छपता रहता है, ठीक है। आज उन्हीं सभी प्रश्नों के बारे में आज हम बात करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे, ठीक है। आपका अगला सवाल है कि एक शंकु के आधार की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर तथा ऊंचाई बारह सेंटीमीटर है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई तथा आयतन ज्ञात कीजिए, ठीक है। आपको क्षेत्र और क्षेत्रमिति से संबंधित इस सवाल को आप हल कर लीजिएगा, ठीक है, और यही सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, ठीक है। देखिए जितने भी प्रश्न बता रहे हैं बस इतना प्रश्न आप करके चले जाइए बोर्ड के एग्जाम में, हंड्रेड परसेंटेज आप सभी सवालों को अच्छे प्रकार से करके आएंगे, ठीक है। देखिए आपका अगला सवाल रहेगा कि यदि एक गोले के वक्र पृष्ठ की माप छत्तीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है तो गोले का आयतन ज्ञात कीजिए, ठीक है। गोले का आयतन हुआ, शंकु का आयतन हुआ, बेलन का आयतन, ये सब पढ़ के आप जरूर जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। हर साल प्रश्न आता है। आपका अगला नंबर का रहेगा सवाल है कि दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ये भी ये हर साल आपके बोर्ड के एग्जाम में आता रहता है, ठीक है। इस सवाल को पढ़ लीजिएगा, ठीक। आपका अगला नंबर का सवाल है कि एक मीनार के शिखर से 50 मीटर ऊंचे मकान की छत तथा आधार के अवनमन कोण क्रमशः 30 अंश और 60 अंश है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये ऊंचाई दूरी से आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल प्रश्न पूछता है, तो इस साल यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप जरूर हल कर लीजिएगा, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है कि एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें बी सी बराबर छः सेंटीमीटर, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण ए बी सी बराबर साठ अंश हो। फिर एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं त्रिभुज ए बी सी की संगत भुजाओं की तीन बटे चार गुनी हो, ठीक है। ये आपके रचना से सवाल है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है, यही छपता है, हर साल यही प्रश्न आता है। आप 2022 का पेपर, उसके पहले वाला पेपर देख लीजिएगा, दो जो 2019, यही प्रश्न हूबहू छपा है और आपके पेपर में भी यही सवाल आएगा, ठीक है। अगला सवाल है आपका, यदि एक विद्यार्थी के प्राप्तांक का समानांतर माध्य 25 है तो यफ का मान ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ यफ का मान दिया है, समानांतर माध्य, प्राप्तांक और बारंबारता, इस तरह सवाल देता है, ठीक है।
और यहाँ पे यफ की जगह पे कभी यक्स दे देता है, कभी वाई देता है, कभी के देता है। तो इस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छपता है। तो इस प्रश्न को भी आप हल करके चले जाइए, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको चौदह मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ठीक है, चौदह मोस्ट इम्पॉर्टेंट सवाल बताएं। यदि आप इतना सवाल हल करके चले जाते हैं तो आपके बोर्ड के एग्जाम में यही सब सवाल फंसेंगे, ठीक है। तो इतने प्रश्नों का आप हल करके जरूर जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसी प्रकार से आपको इम्पोर्टेंट सवाल मैथ के हुए, विज्ञान के हुए बताते रहेंगे। आप उन्हीं सभी प्रश्नों को पढ़ के चले जाइए, आप बोर्ड के एग्जाम में आग लगा के आएंगे, ठीक है। सभी प्रश्नों को आप हल करके आएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।